है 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 गाइज वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल है तो आज इस व्लॉग में दिखाने वाले हैं और और आपको परिया वरंपार क्योंकि हमारे शोहर में ज्यादा कुछ गूमने वाली जगें हैं नहीं जो कुछ भीया रिपीट करकर के आपको दिखती है है बार बार वही एक चीद देख देखें हम वूप चुके हैं क्या कहा रही है हम कहना चाहते हैं बार बार एक चीज देखें हैं वूप चुके हैं तो एक बार फिर और आप देख लीचिए परियावरन पार्क काफी सुंदर लग रहा है क्या नजार आयपोन से पहली बार परियावरन पार्क का वीडियो शूट कर रही हूं मैं मेरे हाथों से तो गाईज में रोज सोचती हूं कि आज मैं इसका वीडियो बनाऊंगी आज मैं उसका वीडियो बनाऊंगी लेकिन कभी मैं कोई वीडियो ने इपनाती हूं किकि मैं बहुत दाल सी हो चुकी हूं लेकिन हाँ आज आ गई हूँ बाहर तो मैंने सचा चाहरो की गया इतने दिन के बाद आज मैं परियावरन पार्क दिखाती हूं पहले कि परियावरन प कर दो कर दो कर दो तो गाइज पार्क के अंदर में कोई स्पॉट अगर आप जानना है यहां फोटो अच्छी आएगी लेकिन मेरा जो फेवरेट स्पॉट है आप फोटो क्लिक करने के लिए वह यही वाला है आप पार्क से सीधा आते हो बीच में इधर साइड मुर जाते हो मतलब इधर साइड मैं कैसे बताऊं अभी आपको दिखाऊंगी वहां पर जहां से मुड़ना है आपको वहां से यहां ओगे तो यहां पर फोटो अच्छी आती है जो है पार्क में सीधा घूसो इस पार्ट पर आपकी फोटो अच्छी आएगी हमाई आसपास इतने ज्यादा पेड़ है फिर भी हमें गर्मी बहुत जाता लग रही है हमें लगता है बाहर चले जाना चाहिए जो इंट्रेंस गेट है वो वहाला में गेट है हां का इधर से आप जाएंगे तो धर जाएंगे इधर से जाएंगे तो इधर अरे कहना क्या चाहते हो हां तो यही सब है यहां पर भाई बहुत दिन बाद में आ रही हूं मैं सब्सक्राइब एक वीडियो बना कि आप सभी को दिखाती भी हूं अगर आप सुल्तानपुर से हैं तो आपको पार दे के बहुत अच्छा लगा होगा किसी बात पे लाइक क कर दो कर दोंगी तो लाइक कर देना जैसे ही आप गेट से बाहर निकलेंगे आपको बहुत सारी चोटी-चोटी दुकाने मिलेंगी वहां पर आप खापी सकते हों तुम्हें आई हुए सब्जी मंदी और यहीं पे बहुत पसंद है आप काफी टाइम बाद में यहां यहां तो अभी आगे हैं हम पड्चूल दलवाने के लिए दल गया तेल हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है आज जो के हैं बाहर का जो मौसर में लग रहा है बहुत बहुत जादा गर्म कर्मी है पूरी स्किन में चिप चिपा हाट हो रहें अजीब सी नहाने के बाद सब्सक्राइब में गई तो उसके बाद मुझे चिप चिप लगे अपने स्किन पर हाँ इस मौसर में बाहर ब्रुकुल नहीं निकलना चाहिए पता नहीं क्यों निकल गई क्योंकि में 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 मक्सद था आज एक वीडियो बनाना कुछ और कंटेंट था कुछ और बना गई मुझे पता भी नहीं था मैं यह बनाने वाली हूं एक्च्वल में कुछ और बनाने वाली थी ठीक है लेकिन यह बना दिया आज मैंने कल किसी ने नहीं देखा झाल